Hello everyone, last video में article का पार्ट 1 है उसमें हमने definite article को explain किया था, साथ ही उसके exercise भी की थी आज किस पार्ट में हम indefinite article A और N को cover करेंगे और साथ ही इसकी exercise भी करेंगे तो ठीक है चलिए देखते हैं हम कि A और N का use आप कहां कहां कर सकते हैं देखें A is used before the singular nouns having consonant sound A का use हम generally उन singular nouns and adjectives से पहले कहलते हैं जिनका जो sound है वो कहता होना चाहिए consonant sound For example, मैंने यहापर कुछ examples है कि इनको बहुत ध्यानती समझना है आपको अब बाविल sound क्या है, consonant sound क्या है, I hope आप चानते है मैं लेकिन आपको बहुत simple तरीका बता देती हूँ Wobble sound and consonant sound identify करने का, जो हमारे A, E, I, O, U होते हैं इन से related जितने भी sound होंगे, निकलेंगे, वो सब wobble sound है इससे भी simple मैं आपको समझाते हूँ, जिए दिखे जाते हैं हिंदी में A से लेके अंगा तक के जो words हैं ठीक है, बड़ी अंगा अब यह हिंदी के जरूत इसलिए पढ़ गई है क्योंकि confusion हो जाता है कभी कभी वो मैं आपको आगे समझाओं की कहते हैं A से लेके अंगा तक के जो words होते हैं अगर इन में से कोई sound आ रहा है जो भी words होते हैं तो वो हो गया आपका wobble sound अब अगर आपका का से लेके गया तक इन में से कोई sound आ रहा है तो वो हो गया आपका consonant sound अब चलिए हम यह आप एक example समझ लेते हैं अगर यह मैंने अपको बहुत ही basic तरीके से जन्दल तरीके से समझाया है I know Hindi का use थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा आपको आपको इससे simple नहीं हो सकता that's why I use it अब देखो यहां पे a girl है girl तो यह जो girl हम जब pronunciation कर रहे है तो हमें आ रहा है girl girl तो यह हमारा हो गया consonant sound और यहां पे लगा दिया a right next देखिए fan fan जब आप fan का pronunciation कर रहे हैं fa fan तो यह भी आपका हो गया pronunciation consonant sound का यहां पे लगा यहां पे आ गया a अब आप इसको देखो university अब मैंने एग्जांपल क्यों दिया था आथ से अंगा का से ग्या वाला इसलिए दियाता है क्योंकि कभी-कभी students क्याता है university वो यू देखेंगे यह तो यू तो वबल होता है इससे पहले n लगा देंगे जैसे कि one देखेंगे जैसे one-eyed man लेखा हुआ है किसी भी sentence में बहुत आता है one का तो मैंने कई example में देखा है यह one से पहले a आएगा या n आएगा तो यह one-eyed man for example ठीक है तो अभी इससे पहले वो देखेंगे और क्या करेंगे n लगा देगे इस तरीके की confusion आपके मारे में इसलिए मैंने यह आपको हिंदी वाले example देखेंगे समझाया है अब भले यहां पर university में यह की तो spelling है यू से start होती है और यू वैसे हमारा क्या माना जाता है वार्विल माना जाता है बच्पर में हमने यही पढ़ाता है यहां पर sound की बात कर दें letter की बात कर दें यह difference है we are talking about here sound letter की बात नहीं letter कुछ भी हो सकता है but हमें sound पर sound क्या है उस पर हमें ध्यान देना है तो अगर हम इस pronunciation करेंगे तो यह निकलेगा university ठीक है university बनेगा university हमारा किस category में आ गया इसमें आ गया तो यह हमारा हो गया consonant sound इसलिए यहां पर आएगा a I hope ही आपको a और n में बाबल consonant sound में तो आप कभी भी confusion नहीं होगा ठीक है अब चलो next देखते है n is used before the singular nouns having bubble sound मैंने आपको अभी जैसे की a समझा दिया same है सही हमें n का भी रिखना है n आउल आउल यह हमारी किस category में आ रहा है एक में bubble category में आ रहा है n आ गया honest man हम इसको pronunciation कैसे करेंगे honest honest हमारा किस category में आ रहा है तो यह भी bubble sound हो गया n लग गया यहां पर अब यह देखो यह confusion है थोड़ा सा confuse करने वाला है MP अब वैसे in general अगर आप को यह वाला rule मैंने नहीं समझाया होता maybe कुछ students क्या करते MP उतना ध्यान नहीं देखा और क्या करा यह लगा दिया AMP तो इस तरीके के ही यह confusion वाले है university university और भी कई words आएंगे आगे मैं बताऊंगे आपको तो इस तरीके के MP हो गया SP हो गया इस तरीके के words वाले sentence बहुत आते हैं तो बच्चे confused होते हैं और A का N कर देते हैं अभी यहां पर sound आ रहा है MP हम कैसे बोलता है इसको MP ठीक है तो अभी हमारा किस category में आना है हमारा यह आ रहा है Bible category तो यहां पर लगा दिया N I hope यह rule आपको बहुत अच्छे दिगर हो गया होगा ठीक है आप चलते हैं next rule की तरफ AN is used before some phrases अब यह तो fix है कुछ phrases हैं जिनसे पहले हम A और N का use करते हैं like a team of, a pair of, an army of, an assembly of exercise करेंगे तो मैं examples के तरफ आपको और अच्छे से clear करते हैं next है A is used with some phrases those express number and quantity उन phrases के साथ भी हम A और N का use करते हैं especially A का use करते हैं जो कि क्या दिखाते हैं numbers दिखाते हैं और quantity दिखाते हैं अभी यहां पर देखो lot of lot of क्या बता रहा है quantity बता रहा है तो यहां पर भी एका use होगा number of किसी भी चीज़ की संख्या बताई जा रहा है number बताई जा रहा है A great deal of a great deal of का मतलब होता है a large amount तो यहां पर भी quantity बताई जा रहा है next an is used before an adjective that describes a quality अगर कोई भी ऐसा adjective जो किसी singular noun की quality बता रहा है तो यहां पर भी हम a और n का use करेंगे उसे पहले because अगर noun singular है तो फिर हम adjective से पहले क्या करते हैं a और n का use करेंगे ज़िए picato was an exceptional artist artist यहां पर singular है picato के लिए उसे दारा है तो यहां पर भी हम adjective से पहले क्या करेंगे according to the sound जो भी sound आया है क्योंकि यह हमें ध्यान दखना पड़ेगा adjective में कि sound जो है वो क्या है हमें a लगाना है या n लगाना है exception लाया है picato was a good artist तो यहां पर आ जाता next when a proper noun is used as a common noun जब हम किसी proper noun को as a common noun use करते हैं तो भी हम indefinite article का युज़ कर सकते हैं definite article का अदासा भी use करते हैं मैंने आपको यह example में बताय था comparison किया जाता है last part one में ठीके तो यहां पर क्या सा जा जा रहा है he is a कालीदास कालीदास जैसा विद्वान है कि जो ही है इसे कालीदास पताया जा रहा है तो यहां पर कालीदास को use किया है as a common noun तो यहां इसलिए a का use हो जाएगा when two adjectives modify a singular noun जब दो adjective कि singular noun के लिए use किये होय हो a and comes with first one अब देखो यह पहले आप sentence देखो I have a black and white cow अब यहां पर यह cow हो गई हमारी noun ठीक है अब cow कैसी है black है और white है तो यह जो दोनो adjectives है यह किस के लिए use के गए है यह cable इसी noun के लिए cow के लिए use के गए है दूसरी बात यह है कि आप कैसे समझेंगे कि यह की है यहां पर अगर लगा दिया ब्लैक से पहले और white से पहले नहीं लगाया तो इसका मतलब क्या हो जाता है I have a black and white cow means जो cow है यह जो cow के पात की जारी है यह आदी काली है आदी सफिर है means black and white mix है अभी अगर मैं ऐसा करूँ कि यहां पर भी मैं यह लगा दूँ अब इसका sense बदल जाएगा अब इसका मतलब होगा कि मेरे पास एक काली और एक सफिर्द गाय है अब इसके पास दो cow हो गए He has two cow's now अभी तक क्या था यह a लगने से कितना बड़ा difference आ गया अगर कोई भी noun से पहले दो या तीन adjective यूज के गए लेकिन जो article है वह सिर्फ first adjective से पहले लगा हुआ है तो इसका मतलब यह है कि यह जो बाकी के adjective भी है यह उसी noun के लिए प्रयोग किये जा रहे हैं और यह singular है एक है one ही number लेकिन अगर ऐसा है कि कि किसी भी sentence में एक noun है और दो adjective यूज के गए है और दोनों adjective से पहले आपने article लगा दिया तो वहां पर क्या होगा कि यह दोनों अलग अलग चीज हो जाएंगी अब यहां पर अगर मैंने white से पहले article लगा दिया तो इसका मतलब हो जाएगा मेरे पास मतलब एक noun है जो पूरी black है और जो दूर्सी काव है वो पूरी white है I hope यह clear हो गया होगा आपको next if two adjectives in a sentence indicate two different persons and things a and comes with each of them अब देखिए जैसे मैंने आपको यह बता है न कावत के एक्जांपल यह एक्जांपल देखिए the vermans have a blue and a red car यहाँ पे noun है हमारी car ठीक है और इससे पहले कितने adjectives आये हैं blue आया है and red आया है लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो article है यह दोनों से पहले आया है तो दा बर्मात कमी आपको समझ में आ गया होगा मतलब पूरी बर्मा फैमली की बात हुई है यह जो बर्मा फैमली है इनके पास एक blue color की car है और एक red color की car है क्योंकि दोनों से पहले article लगा हुआ है इसका मतलब हो गया उनके पास एक blue color की है एक red color की मतलब दो कारे हैं अभी यहाँ से मैंने इसका मतलब हो गया इसका मतलब यह है कि blue और red दोनों एक ही color है मतलब थोड़ी blue है थोड़ी red है A and is used before counting expressing words जो की number denote करते हैं जैसे की dozen हो गया hundred हो गया thousand, million couple इन सब के पहले भी हम article indefinite article का यूज करेंगे next है to change plural noun into singular noun for example, आपको plural noun singular में change करनी है अब यह आप कैसे कर सकते हैं जैसे मैं बोलू की five days journey five days journey तो five days journey को अगर मुझे singular में करना है तो मैं days में इस हटाता होगी तो यहां five से पहले ए लगाता होगी तो इसका मतलब हो गया five day journey जर्णी हो गया next six men committee तो यहां पे हो गया six men committee a ठीक है अब यहां पे singular हो गया six men committee तो इस तरीके से हम plural को singular में change कर सकते हैं an is used before singular countable noun that represents entire class उन सभी singular countable nouns के साथ में हम indefinite article यूज करेंगे जो की पूरी class represent करेंगे जो की specific quality या habit बताई जाए जो की अपनी पूरी class को represent करेंगे जो काव जो है यह domestic animal है यह आपर बताईगे cow is a domestic animal that's true cow जो है वो ऐसे ही रिप्रेजेंट की जाती है की cow एक कैसी animal domestic है तो यह अपनी पूरी class को represent करेंगे all cows are domestic animals यह sentence क्या कहना चाहरा है all cows means सभी जो का है वो domestic animals होती है अभी मैं बोलू a lion is a wild animal तो यहां का यहां पर मतलब होगा कि जितने भी शेर होते हैं सभी शेर वो कैसे होते हैं जंगली जानवार हैं उनको हम घर में नहीं रख सकते हैं तो इस तरीके से यह जो word है यह अपनी पूरी class को represent करना है चलिए अब हम कुछ sentence देख लेते हैं first sentence है he is untidy boy अब देखिए वहां पर इस पहले थी university right university से पहले हमने क्या लिखा था a क्योंकि यहां पर जो pronunciation है हमने a क्यों लगा है क्योंकि यहां पर pronunciation है consonant sound आ रहा है अब यहां पर यह sentence देखिए he is untidy boy untidy ठीक है हम प्रेंस कर देखिए तो क्या आ रहा है untidy यह यहां पर bobble sound है तो यहां हम लग लिखेंगे n she is a university student letters same है लेकि sound अलग है next है he is Indian but his wife is European अब यहां पर इंडियन यह wobble sound है यहां आ गया and उसकी wife कौन है European है European यह sound यह नहीं कलता है ना European यहां पर आएगा आपका a A Ramesh has bought one-way ticket अब यहां पर आपका pronunciation आ रहा है one-way ticket मैं आपको यह लिखके इसलिए बता नहीं था कि आपको sound समझ में आए letter देखकर आप A और N में कित देख यहां आएगा आपका A My sister-in-law is D.S.P. तो यहां आएगा आपका A D.S.P. Rice is sold at Rs.60 a kilo kilo से पहले हम यह जो measurement unit है से पहले हम A का use करेंगे पर kg जिसे बोलते हैं He earns Rs.20,000 a month वो पर month कमाता है 20,000 कमल wants to speak to you अब यहां पे वैसे तो यह sentence अगर हम के बल देखें कमल wants to speak to you यह करेक्ट है कि यह वो का मतलब कमल है जिसको कि आप जानते हैं वो तुमसे बात करना जाता है अब हमने यहां पे कमल से पहले लिख दिया के तो इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब हो गया कि जो कमल आपके घर आया है आफिस में आया है कहीं भी मान लेजिए उस कमल को आप नहीं जानते हैं आप उसे नहीं जानते हैं आप उसे पुछते हैं जी आपका नाम बताइए वो आपको नाम बताएंगे और उन्हें बोला कि मेरा नाम कमल है आप इस कमल को नहीं जानते हैं आप अंदर गए और आपने अपने पापा ते खा कि कोई कमल आपसे बात करना चाहते हैं अब यह जो कोई कमल आपसे बात करना चाहते हैं वो यह sentence है, आप यहां लगाएंगे A, जब आप नहीं जानेंगे उन कमल को, और कहेंगे कोई कमल आपसे बात करना चाते हैं, तो आएगा A कमल, अगर आप उन कमल को पहले से जानते हैं, तो आप अपने पापा के पास जाएंगे, और क्या बोलेंगे, कमल अंकल आपसे बात क इसका मतलब यहाप है कि प्रोवर्स वगरा भी आपको पता होने चाहिए क्योंकि उसमें हमेशा ग्रेमेर के साफ से ए एंड इन सबका यूज नहीं होता है या प्रेपोजिशन भी कभी कभी आजाती है तो वह सीजे सीजे स्टेटमेंट दे रहेते हैं आपको पता है तो आप प्रूप में करेक्ट आर्टिकल जो है वह राइट कर देंगे नेक्स है लेट लेट उस गो फॉर अभ यहां क्या आएगा दा आएगा आएगा अभी तो आपको पता इंडेपिनित पढ़ रहे हैं तो आम से आप टेक करेंगी तो ए लगा देंगे अब क्यों आएगा ए इस सेयर पर जाने की बात कर दें Let's go for a walk activity नहीं है तो इसलिए action verb नहीं कह सकते यह नाउन है यापे Next है English is international language क्या आएगा? An English? मैंने आपको पहले पता था language से पहले हम कोई भी article का use नहीं करते हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं आएगा English is an international language Doctor Desai is M-B-B-S यहाँ क्या आएगा? Sound पर रियान दीजिए M-B-B-S M से स्टार्ट वराएए M यहाँ आएगा N-M-B-B-S Man is mortal यह क्या है? यह भी प्रोबा भी है Man is mortal एक universal fact भी है कि इंसान नशुर है उसे मरना ही है यहाँ कुछ नहीं आएगा ठीक है Next है यह जो प्रोबाफ सगरा होती है ना उनसे पहले जैसी होती है वैसी ही रहेंगी Next है What beautiful painting it is Painting Singular है इससे पहले adjective आया है Right अब यह क्योंकि singular है Painting यहाँ पे हम A लगा देंगे Surbi is teacher and motivational speaker Surbi is a teacher and motivational speaker यहाँ पे double A मतलगा देना यहाँ पे 2 Surbi हो जाएगे ठीक है एक ही आएगा क्योंकि यह teacher motivational speaker एक ही परसन है Surbi Couple of hours will be enough for the work यहाँ मैंने आपको बताये था यह counting number जहाँ पे show होता है तो यहाँ पे आजाएगा A couple of hours Next He has bought 10 and Half kilo rice यहाँ पे आएगा A half Seven year plan is launched by the government तो यहाँ आएगा A A seven year plan singular He wants to have drink now यहाँ drink ऐसा verb यूज नहीं की जारी है यहाँ पे drink ऐसा noun यूज की जारी है Drink मतलब वो कुछ पीना चाहता है कुछ विस्की बगरा पीना चाहता है वाइन पीना चाहता है क्या पीना चाहता है यहाँ आएगा A क्या बोला जाता है जितनी भी लॉंब्री आओं इसा नहीं है कि एक लॉंब्री को बोला जाए मतलब यह पूरी उनकी क्या है quality है कि जो fox होती है वो ही clever animal है I hope आपको articles clear हो गए होंगे तो आज के लिए सिर्फ इतना ही मिलते हैं next video में तब तक की लिए बाई बाई